कदर होती है इंसान की जरूरत पड़ने पर ही, बिना जरूरत के तो हीरे भी तिजोरी में पड़े रहते हैं। समय और समझ दोनों एक साथ खुशकिस्मत लोगों को ही मिलती है, क्योंकि अक्सर समय पर समझ नहीं आती और समझ आने पर समय निकल जाता है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 14 मार्च के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 14 मार्च 2022 को सोमवार है और आज के विशेष उपाय में अपनी राशि के अनुसार कौन सी लकड़ी होली में अर्पित करें और होली मनाने का वैज्ञानिक कारण क्या है, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत 2078 का फाल्गुन शुक्ल पक्ष चल रहा है। आज एकादशी तिथि दोपहर को बारह बजकर के पांच मिनट तक, उसके बाद में द्वादशी आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र पुष्य नक्षत्र रात को दस बजकर के सात मिनट तक, उसके बाद में आश्लेषा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा कर्क राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। प्रातः सात बजकर के तीस मिनट से लगा करके नौ बज तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई नया शुभ कार्य आरंभ नहीं किया जाता है। लेकिन अब मैं जो शुभ चौगड़े मुहूर्त बता रहा हूँ उसमें सारे शुभ कार्य, सारे नए शुभ कार्य किए जा सकते हैं और यह समय काल है दोपहर को तीन बजकर के बावन मिनट से छह बजकर के बावन मिनट तक। यात्रा मुहूर्त की बात करें तो उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ है, वहीं दिशा शूल पूर्व दिशा और आग्नेय साउथ ईस्ट दिशा में लगा रहेगा, तो ऐसी स्थिति में इन दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए। और यदि बहुत ज़्यादा आवश्यक है तो फिर दूध पीकर के यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। यह दिशाशूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, कल्पद्रुम योग, वरिष्ठ योग, पर्वत योग, काहल योग, लक्ष्मी योग, कर्म सिद्धि योग, चंद्रमंगल लक्ष्मी योग, अखंड साम्राज्य योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिलेगा। जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा राजयोग, जितने ज़्यादा महायोग, उतना ही व्यक्ति का जीवन वैभवशाली होता है, क्योंकि ये योग राजयोग की कुंडली की जान होती है। तो आपकी कुंडली में कितना बल है ये आप जान सकते हैं अपने आप ही, यदि आपके पास में राजयोग की कुंडली हो, अपनी संतान की, अपने जीवन साथी की और खुद की राजयोग की कुंडली होती है तो आप आसानी से पता लगा सकते हैं किसके नाम से प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए, किसके नाम से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, किसके नाम से बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए, ताकि नुकसान कम से कम हो और वृद्धि ज़्यादा से ज़्यादा मिले।
तो ऐसी स्थिति में जब भी जिज्ञासा हो राजयोग की कुंडली के बारे में, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर निसंकोच संपर्क स्थापित कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, जो पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं, लेकिन ऑफिस टाइम का ध्यान रखें। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में ऑफिस टाइम सुबह 10 बजे से शाम के 6 बजे तक आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत से लोग रात को फ़ोन करते हैं, आपने जब प्रोग्राम देखा, जब आपके हाथ में मोबाइल होता है, आपने फ़ोन लगा दिया, तो ऐसी स्थिति में फ़ोन पर बात करने वाले कोई मिलेंगे नहीं और आप अपसेट हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आने वाले समय में विशेष मुहूर्त है कवच निर्माण का। 17 मार्च को होली दहन है और इस दारिद्र्य दहन के विशेष मुहूर्त में हम आपके लिए कवच का निर्माण करेंगे। वैसे तो समस्या या कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है, जो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर्स पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और आप चाहें तो कवच के बुकलेट निःशुल्क मंगा सकते हैं। फ़ोन पर जब आप कांटेक्ट करेंगे तो हमारी जो भी मेंबर्स है, टीम के सदस्य हैं, वो आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे। वैसे वर्तमान समय को देखते हुए आपको कुछ कवच के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं के लिए या फिर अग्रिम सुरक्षा के लिए आपको महामृत्युंजय कवच धारण करना चाहिए या संतान को या पति को, जीवन साथी को करवाना चाहिए। आप में से जो बंधुगण शेयर्स में, कमोडिटी में, फ्यूचर ट्रेडिंग में इन्वॉल्व है, उनके लिए धनदा यक्षिणी कवच धारण करना शुभ रहता है। आप में से जो आर्थिक मंदी से परेशान है, महामंदी से परेशान है, तो आपको अष्टलक्ष्मी कवच धारण करना शुभ रहेगा। जो स्टूडेंट हैं या फिर जिनका काम ऐसा है कि उन्हें बुद्धि बल की, मेमोरी की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, मेमोरी पावर ज़्यादा चाहिए, कंसंट्रेशन ज़्यादा चाहिए, तो आपको अष्टविनायक कवच धारण करना शुभ रहेगा। आप में से जो Jyotish में, पराविज्ञान में भविष्य को जानने की अभिलाषा रखते हैं या ऐसी विधियां जो सीखना चाहते हैं, साधनाएं करना चाहते हैं, उन्हें पंचांगुली कवच धारण करना विशेष रूप से शुभ रहेगा। जो जीवन में सुख, शांति और कर्ज से राहत, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सब कुछ चाहते हैं, उन्हें 10 महाविद्या कवच धारण करना शुभ रहेगा। हमेशा याद रखिए कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा हमारे हाथों में होता है। सही समय पर सही फैसला आपको आगे बढ़ा सकता है, दूसरों से आगे बढ़ा सकता है। आइए अब आरंभ करते हैं aaj ka rashifal 14 मार्च 2022 के लिए। आरंभ कर रहा हूं मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुख देता नहीं है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन सिर्फ 33% ही आपका बचाव करेगा, 67% नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। तो यह चंद्रमा आपको भयभीत कर सकता है, दुखी कर सकता है या फिर ग्रह कलेश से कोई समस्या पैदा कर सकता है। आप खुद बहुत आवेश में, क्रोध में आकर के कुछ भी अपशब्द बोल सकते हैं और उससे सारा दिन आपका खराब हो सकता है, आपका कंसंट्रेशन वीक हो जाएगा, आपके कामकाज में बाधाएं आएंगी, आपका ध्यान नहीं रहेगा और जब ध्यान नहीं रहेगा बिजनेस में तो लॉस हो सकता है।
फॉर एग्जाम्पल, आप कोई बैंक में कैशियर हैं और आप घर से कोई लड़ झगड़ करके अपने ऑफिस आएंगे, बैंक आएंगे, ऐसी स्थिति में आपका ध्यान कहीं और हुआ तो आपको नुकसान हो सकता है और नुकसान हजारों का, लाखों का हो सकता है। और जो लोग कोई रिलेशनशिप में, उन लोगों को आज के दिन अपमानित होना पड़ सकता है, सम्मान में कमी को देखना पड़ सकता है। सब मिला करके आज का दिन पीड़ादायक दिन है। ऐसी स्थिति में सामान चोरी हो जाना, सामान खो जाना, रख करके भूल जाना, ऐसी स्थितियां भी देखने को मिल सकती है। माता जी की सेहत या माता जी के साथ में आर्ग्यूमेंट होने से चिंता व्याप्त हो जाएगी। आज का लकी कलर है चेरी कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी नाइन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। और यही चंद्रमा मंगल के साथ में दृष्टि संबंध भी बना रहा है। ऐसी स्थिति को चंद्रमा मंगल लक्ष्मी योग कहा जाता है। बृहस्पति राशि से टेंथ हाउस में है। ठीक एक माह के बाद में बृहस्पति तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस को लाभ भाव में आ जाएंगे। वहां पर लगभग एक वर्ष तक रहेंगे और आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति आने वाली है। तो आपके भाग्य के अधिपति शनि भी आने वाली उनतीस अप्रैल को राशि से टेंथ हाउस में आकर के आपके कामकाज में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। लेकिन राहु बारह अप्रैल दो हज़ार बाईस को राशि से ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे। वहां पर आप बहुत ज़्यादा सोचने विचारने लगेंगे, अर्थात एक्टिवनेस कम हो जाएगी, कन्फ्यूजन ज़्यादा आपका बढ़ जाएगा, यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो राशि से थर्ड हाउस में आया हुआ चंद्रमा फाइनेंशियल गेन, इन्वेस्टमेंट से लाभ या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने से लाभ, सब मिला करके यहाँ पर आप जो भी कुछ काम करेंगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी, आपके रुके हुए काम आगे बढ़ेंगे, लोगों से मिलने जुलने से आपको फायदा मिलेगा, कुछ जानकारी मिलेगी और सब मिला करके आज का दिन हर क्षेत्र में आपके लिए पॉजिटिव है, शुभ है। और स्पेशली जो जमीन जायदाद से संबंधित कोई कामकाज करते हैं उनके लिए ज़्यादा पॉजिटिव है, ज़्यादा अच्छा है। आज का दिन संतान के साथ में लगाव या संतान से संबंधित कोई कामकाज में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं, अर्थात उनके लिए पॉजिटिव कामकाज कर सकते हैं, चाहे वो कोई एडमिशन है या उनके रिश्ते की बात है या उनको कोई शॉपिंग कराना है, कुछ दिलवाना है, ऐसा कुछ न कुछ होने वाला है जिससे आपका लगाव उनके साथ में बढ़ जाएगा। आज का लकी कलर है येलो और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है, मिक्स रिजल्ट ही देता है। तो ये बोल सकते हैं ना तो नुकसान देने वाला है ना आपके लिए पॉजिटिव है, लेकिन मिक्स रिजल्ट में चाहे इधर या इधर दोनों चीजें हो सकती है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत्ति तारा का सात और अष्टक वर्ग में सत्ताईस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को सड़सठ परसेंट आपकी पॉजिटिविटी के लिए, लेकिन तैंतीस परसेंट मायूसी देने वाला बना देगा। ऐसी स्थिति में आज के दिन इन्वेस्टमेंट से बचना चाहिए।
आंखों को लेकर के, दांतों के दर्द को लेकर के, सर्वाइकल के दर्द को लेकर के, माइग्रेन के दर्द को लेकर के कहीं न कहीं शिकायत हो सकती है, परेशानियां हो सकती है। या सेकंड हाउस का चंद्रमा कोई न कोई झगड़े को जन्म देता है, विवाद को जन्म देता है और उससे रुपए पैसे का नुकसान होने की स्थितियां ज़्यादा हो सकती है। लेकिन आज के दिन व्यस्तता ज़्यादा होगी या कामकाज ज़्यादा होगा, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो आप इस दिन का उपयोग बहुत बेहतरीन ढंग से कर भी सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए आज का चंद्रमा अपने आप को बचाने का है या कंसंट्रेशन में इंप्रूव करने का है। सेकेंड हाउस का चंद्रमा जब भी आता है, व्यक्ति फालतू कामों में या ये बोल सकते हैं धोखाधड़ी में, लालच में, दुराचार में अट्रैक्ट होने लगता है और वो सिर्फ उसके लिए नैतिक रूप से खराब माना जाता है। ऐसी स्थिति में खुद को बचाना सबसे बड़ी जिम्मेदारी होनी चाहिए। आज का लकी कलर है ऑलिव ग्रीन और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपके राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है और ये चंद्रमा आपकी राशि का मालिक है, स्वग्रही चंद्रमा है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। राशि से इलेवंथ हाउस में राहु आपके लिए बहुत अच्छा है। राशि से फर्स्ट हाउस में आया हुआ चंद्रमा इन्वेस्टमेंट के लिए, फाइनेंशियल गेन के लिए या मनी कलेक्शन के लिए, सुख सुविधाओं के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए या ये बोल सकते हैं ऐश्वर्य के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। आज के दिन एक प्रकार से ये बोल सकते हैं कि घर में ही या तो पार्टी मनने वाली है और या फिर किसी पार्टी में आपका जाना होने वाला है। अपोजिट जेंडर के साथ में फ्रेंडशिप या उनके साथ में टाइम स्पेंड करना आज का दिन आपको संपत्ति का सुख दे सकता है। कोई गिफ्ट आपको मिल सकते हैं, वाहन का सुख आपको मिल सकता है और सांसारिक सुख सुविधाएं आज भरपूर मिलेंगी और उससे संतुष्टि आपको जबरदस्त मिलेगी। आज का लकी कलर है क्रीम और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है और यह चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव, 33% ही बचाव के साधन मिल पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में राशि से ट्वेल्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा व्यक्ति को अपसेट बहुत जल्दी करता है या बहुत ज़्यादा करता है। व्यक्ति अंदर से एक डरावा रहता है, भयभीत रहता है, कोई बात की उसे चिंता खाए जाती है, बहुत ज़्यादा खर्चा होता है या दिखावा के रूप में खर्चा हो जाता है, शो ऑफ करने लग जाता है। और या फिर बहुत बार ऐसा होता है डिप्रेशन में आया हुआ व्यक्ति अपने आप को खुश करने के लिए शॉपिंग करने निकल जाता है। तो ऐसी स्थिति में फालतू की चीज़ें खरीद करके भी आप अपने आप को खुश करने का प्रयास करेंगे, लेकिन जो ही आप कार्ड स्वैप कर लेंगे, पैसा खर्च करके बैग हाथ में ले लेंगे, आपको पछतावा होने लग जाएगा कि मैंने क्यों खरीदा। राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा कोई न कोई अस्वस्थ, दुर्घटना, या कोई खाने पीने को लेकर के प्रॉब्लम, व्यर्थ में चिंता करके नींद कम आना, और यदि आप यात्रा पर जा सकते हैं या यात्रा पर जाना चाहते हैं तो उसमें असुविधाएं ज़्यादा आ सकती है। फ्रेंड्स पर या अपनी बहन पर, जीवन साथी पर, माताजी पर, घर की महिलाओं पर खर्च ज़्यादा हो सकता है। सब मिला करके राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा डिप्रेसिव थॉट देता है, नेगेटिव बना देता है और ऐसे में सिर्फ नुकसान ज़्यादा होता है। आज का लकी कलर है ग्रे और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक में ट्वेंटी नाइन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। राशि से इलेवंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा कोई विशेष जानकारी कराता है या ये बोल सकते कोई टिप मिल सकती है, कोई गाइडेंस मिल सकती है, कोई सलाह मिल सकती है और उससे आप बहुत शानदार गेन कर सकते हैं, चाहे वो इन्वेस्टमेंट में, शॉर्ट टर्म गेन में, स्पेकुलेशन में या और किसी ढंग से फिजिकल कोई ट्रेडिंग हो सकती है, उससे भी आप लाभ कमा सकते हैं। अपने खुद के रुपए पैसे की वसूली के लिए, चाहे वो ट्रेडिंग का पैसा है, बिजनेस का पैसा है या खुद का लोन दिया हुआ पैसा है, वो वापस लाने के लिए आज का दिन आपके लिए अप्रोप्रिएट है। हेल्थ आज बहुत अच्छी रहेगी, तो साथ ही साथ आपके जो भी कॉम्पिटिटर्स हैं, विरोधी हैं, वो आज शांत पड़े रहेंगे या आपका उन पर बहुत अच्छा नियंत्रण रहेगा। जो भी यात्रा पर जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है और ये अच्छी स्थिति आपको 15 तारीख की रात तक मिलेगी। अतः 15 तारीख की रात को ग्यारह बजकर के तीस मिनट पर आप जो भी एफर्ट करना चाहते हैं, जो भी कामकाज करना चाहते हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं या कोई मीटिंग करना चाहते हैं, ये सारी स्थितियां आपके लिए पॉजिटिव है। राशि से इलेवंथ हाउस का चंद्रमा का मतलब यही है, यश, gain, success, appreciation, achievement, progress. अब आप जो चाहते हैं उसके लिए ट्राई जरूर कीजिए और ट्राई करेंगे तो फायदा जरूर मिलेगा, क्योंकि हमेशा Jyotish में भी देख लीजिए, कर्म के बाद ही लाभ का भाव है, अतः लाभ भी बिना कर्म किए हुए नहीं मिलेगा। भाग्य उससे पहले, भाग्यवशात जब भाग्य अच्छा होता है तो व्यक्ति कर्म करता है, और जब कर्म करता है तो लाभ मिलता है। ऐसे ही तो किसी को लाभ नहीं मिलता। आज का लकी कलर है क्रीम कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में प्रोफेशन भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार शेम तारा कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी सेवन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। राशि से टेंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा आपके कामकाज में आपको व्यस्तता ज़्यादा देता है, इन्वॉल्व ज़्यादा कर देता है और जो भी आज आपकी मीटिंग होगी, जो भी मिलेंगे, चाहे आप छोटे से ही रोजगार वाले व्यक्ति हैं, उसके बावजूद जो भी मिलेगा वो आपको कोई ना कोई आइडिया दे करके जाएगा, जिससे आप अपने आप में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, अपने कामकाज को और ज़्यादा बेटर बना सकते हैं। नए आइडियाज़ या नए लोगों से संपर्क, और जो राजनीतिक क्षेत्र में उनके लिए तो आज का दिन बहुत ही बेहतरीन है। जन व्यवहार में भारी सफलता, सफल सामाजिक संबंध, और जो लोग अपनी प्रॉपर्टी को बेचने के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी स्थिति है। नौकरी में भले के लिए, या जो लोग जॉब स्विच करना चाहते हैं उन्हें भी कोई हेल्पिंग हैंड मिल सकते हैं या कोई आइडिया उनको भी मिल सकता है। आज का दिन सब मिलाकर के आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सुखद है और आपके प्रयास बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस दे सकते हैं। आज का लकी कलर है आइवरी कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक में थर्टी सेवन डॉट, ये कॉम्बिनेशन 50% पॉजिटिव 50% वीक है, नेगेटिव है। ऐसी स्थिति में राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा संतान के साथ में आर्ग्यूमेंट, संतान की चिंता या संतान के साथ में कोई न कोई प्रॉब्लम, ये सब कुछ देखने को मिल सकता है। मन में अशांति आज ज़्यादा रहेगी और जो लोग जॉब वाले लोग हैं वो अपने एम्प्लॉयर से, अपने सीनियर से कोई न कोई बात को लेकर के डांट खाएंगे या उनके साथ में उनकी भी नोकझोंक हो सकती है और वो नोकझोंक सारे दिन आपको डिस्टर्ब करेगी। आपके सम्मान, आपके नाम, आपकी प्रतिष्ठा पर कोई न कोई आंच आ सकती है और जो लोग नए नए नौकरी में आए हुए हैं उनके लिए एक प्रकार से तलवार लटक रही है। जो बिजनेसमैन है उन लोगों को अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को ध्यान रखना है, फ्रॉड से आपको बचना है या बहुत बड़ी डील से पहले दो बार नहीं तीन बार सोच लेना है। आज धर्म के प्रति आस्था आपकी बढ़ेगी या फिर या एक प्रकार से आप खुद स्पिरिचुअली होते जाएंगे और आपका ज़्यादातर खर्च आज दान धर्म पर हो सकता है, लेकिन स्टमक से संबंधित, डाइजेशन सिस्टम से संबंधित परेशान भी होंगे। आज का लकी कलर है डार्क ग्रे और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी एट डॉट, ये आपका सिक्सटी सेवन परसेंट बचाव करेंगे नेगेटिविटी से, मारक क्षमता से, लेकिन थर्टी थ्री परसेंट आपको फिर भी फेस उस चंद्रमा को करना ही पड़ेगा और जो चंद्रमा नेगेटिव है उसको पॉजिटिव नहीं बनाया जा सकता, सिर्फ उससे बचा जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में आप कोई न कोई परेशानी या क्ले क्लेश या दुर्घटना का सामना करेंगे या दुर्घटना को आमंत्रित करेंगे। बहुत लोग होते हैं जिनको शौक होता है एक प्रकार से अपने आप को शो ऑफ करने का, और वो कोई भी जब आपकी गाड़ी में बैठ जाता है तो आप रेस ड्राइविंग करके दिखाना चाहते हैं कि आप कितने एक्सपर्ट हैं, और वो दिखावा आपके लिए आज भारी पड़ जाएगा। और यदि आप बहुत जल्दबाजी में ऑफिस जाना चाहते हैं, जल्दबाजी में कोई काम करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में जल्दबाजी में आप काम बिगाड़ सकते हैं, उसको संवार नहीं सकते, ये ध्यान रखिएगा, स्पेशली धनु राशि के लोग आज हेल्थ से दुखी हो सकते हैं या फिर घर में ही, परिवार में ही अपने पेरेंट्स से, जीवन साथी से, घर के सदस्यों से किसी बात को लेकर के आप एक तनावपूर्ण संबंध हो सकते हैं, नोकझोंक हो सकती है, बात का बतंगड़ बन सकता है। ऐसी स्थिति में बदनामी आपकी होनी निश्चित है। तो आपके लिए फिजिकली, मेंटली और फाइनेंशियली आज का दिन कष्टकारक है। इस दिन को जितना अच्छे ढंग से बचा करके निकल सकते हैं उतना निकलना चाहिए। आज का लकी कलर है गोल्डन और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है।
नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव है, 33% की वीकनेस, मायूसी, असंतुष्टि आपको मिलेगी। लेकिन राशि से सेवंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा आपको बहुत ज़्यादा खुशी देगा। वाहन का सुख, जीवन साथी से कोई उनको सरप्राइज मिल सकता है, गिफ्ट मिल सकता है, या कोई ऐसी सूचना मिल सकती है जो आपको सारे दिन बहुत ज़्यादा खुशी दे या आपकी लाइफ की सबसे बड़ी खुशी हो सकती है। आज का दिन ही गृहस्थ सुख के लिए, सांसारिक सुखों के लिए, सुख सुविधाओं की प्राप्ति के लिए और या फिर फाइनेंशियल गेन के लिए, अच्छे खाने पीने या अच्छे कपड़े पहनने के लिए जाना जाएगा। जो लोग बिजनेसमैन हैं वो लोग आज बहुत शानदार डील करके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन कमा सकते हैं और या फिर वो लोग जो कोई उनको रिसोर्सेज से गेन करते रहते हैं, चाहे वो स्पेकुलेशन से, चाहे वो शेयर मार्केट से, कमोडिटी से या फिजिकल कोई उनको सौदेबाजी से, हर हालत में आज आप सौदेबाजी में, ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा फायदा कमाने वाले हैं। आज का इन्वेस्टमेंट आपको बहुत शानदार गेन देगा। तो साथ ही साथ वो लोग जो कोई उनको नॉलेज लेना चाहते हैं, नॉलेज लेने का मतलब कोई एज से नहीं है, नॉलेज या जिज्ञासा पूर्ति या क्यूरियोसिटी या कुछ न कुछ सीखने की ललक या कोई भी उम्र में हो सकती है, आज वो आपकी ज्ञान पिपासा शांत हो सकती है। सब मिलाकर के आज का दिन गेन ही गेन है, अर्थात पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में, ये स्थिति आज आपकी है। इसलिए जम करके मेहनत कीजिए और जम करके ही आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन कमाइए। आज का लकी कलर है वो है ऑरेंज और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव रहेगा। राशि से सिक्स्थ हाउस में या रोग भाव में आया हुआ चंद्रमा आपको संघर्षों में से निकालने में मदद करता है। तो जिन लोगों को लोन की जरूरत है उन लोगों को लोन प्रोवाइड करने के रास्ते दे देता है और जो लोग लोन चुकाना चाहते हैं उनके लिए वो व्यवस्था हो जाती है। सब मिला करके आज का दिन हेल्थ में इंप्रूवमेंट के लिए, जो कॉम्पिटिटर्स हैं या विरोधी हैं उनको शांत करने के लिए, उनके खिलाफ कोई स्ट्रेटेजी करने के लिए या फिर कोई विवाद है उसको सुलझाने के लिए उनके घर पर जाकर के बात कर सकते हैं, कोई समझौता करने की कोशिश कर सकते हैं। सब मिला करके आज का दिन उन्नति प्रगति के लिए, फाइनेंशियल गेन के लिए, अपनी संपत्ति के गेन के लिए भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाएगा। तो जो लोग स्पेकुलेशन या ये बोल सकते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग में इन्वॉल्व रहते हैं उनके लिए दिन बहुत ज़्यादा सुखद है। तो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए भी आनंद के पल आपको मिलेंगे और जिन लोगों का आज कोई इंटरव्यू है, एग्जाम है, कोई डिबेट है, उनके लिए भी बहुत शानदार सक्सेस है। आज का लकी कलर है ऑफ वाइट और आज का लकी नंबर है नंबर वन।
आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी थ्री डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव, 33% की वीकनेस देंगे। राशि से फिफ्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा आपको कोई न कोई ऑब्स्टेकल्स देकर ही आपका कामकाज आगे सरकाएगा, या ये बोल सकते हैं कि आज के दिन आप किसी से मिलने जाएंगे, दुर्भावनावश मोह जाल में आकर के कोई बुरी आसक्ति के वश तो आपको बदनाम होना पड़ सकता है या साजिश का शिकार हो सकते हैं। आज के दिन आप जो भी काम करें उसको सिर्फ और सिर्फ प्लानिंग के तौर पर लें, उसको एग्जीक्यूशन नहीं कर रहे हैं या फाइनेंशियल डीलिंग से बचने की सलाह दे रहा हूं, क्योंकि आज जो भी समस्या आएंगी उनका बुद्धि बल से आप सामना कर सकते हैं, बुद्धि बल से समाधान निकाल सकते हैं, लेकिन आप आज कामकाज में कहीं न कहीं फाइनेंशियल लॉस भी कर सकते हैं, इसलिए मैं उस चीज़ को आगे पे या कल पर टालने की सलाह देना चाहता हूँ। आज का लकी कलर है सिल्वर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। अपनी राशि के अनुसार कौन सी लकड़ी होली में अर्पित करें, ये इस उपाय में मैं आपको बतला रहा हूं। पुराणों में होली को सिद्ध रात्रि माना गया है। इस दिन किए गए प्रयोग, साधना, उपासना निश्चिंती मनोवांछित फल प्रदान करती है। दुष्ट शक्तियों और प्रवृत्तियों के प्रभाव से बचने के लिए होली का पर्व सबसे अच्छा अवसर माना जाता है। अपनी राशि के अनुसार निर्धारित लकड़ी का एक टुकड़ा या एक से ज्यादा टुकड़े, जो भी आपकी सामर्थ्य हो, होली को अवश्य अर्पित करें। यह कार्य होलिका के सात फेरे लगाते हुए करें। राशि और लकड़ी की जो किस्म है वो इस प्रकार से है। मेष राशि या वृश्चिक राशि वाले लोगों को खैर या खदीर की लकड़ी होली में अर्पित करनी चाहिए। वृष या तुला राशि वाले जो भी जातक हैं वो गुलर की लकड़ी को होली में अर्पित करें। मिथुन और कन्या राशि वाले जातक उपामार की लकड़ी होली में अर्पित करें। तो कर्क राशि वाले जातक पलाश की लकड़ी को होली में अर्पित करें। सिंह राशि वाले जातक मदार की लकड़ी को होली में अर्पित करें। धनु और मीन राशि वाले जातक पीपल की लकड़ी को होली में अर्पित करें। मकर और कुंभ राशि वाले जो भी जातक हैं वे शमी की लकड़ी को होली में अर्पित करें। तो इस प्रकार से अपनी राशि के अनुसार आप विशेष प्रकार की लकड़ी या समिधा जो होती है वो इस होली को प्रज्वलित होते समय या उससे पहले अर्पित कर सकते हैं। अब बात करते हैं होली मनाने का वैज्ञानिक कारण क्या है। हमारे अन्य पर्वों की भांति होली भी सर्वथा विज्ञान पर आश्रित पर्व है या विज्ञान आधारित है। इसकी सभी क्रियाएं रहस्यमय पूर्ण है और अप्रत्यक्ष रूपेण मानव स्वास्थ्य और शक्ति पर बहुत बड़ा प्रभाव डालती है। देश भर में एक साथ एक रात में संपन्न होने वाला होली का दहन इस जाड़े और गर्मी की ऋतु संधि में फूट पड़ने वाली खसरा, मलेरिया या अन्य संक्रामक रोग होता है या कीटाणुओं के विरुद्ध सामूहिक अभियान है।
स्थान स्थान पर प्रज्वलित महाअग्नि की प्रदीप्त ज्वालाएँ आवश्यकता से अधिक गर्मी के द्वारा समस्त वायुमंडल को उष्ण बना करके, गर्म बना करके, जहाँ सूर्य की समुचित उष्णता के अभाव से उत्पन्न इन रोगों के कीटाणुओं का संहार कर देती है, वहाँ प्रदक्षिणा के बहाने अग्नि की परिक्रमा के समय 140 डिग्री फ़ारेनहाइट ताप को अपने शरीर पर समाहित करने से, शरीर पर सहन करने से जनता के शरीर में स्थित समस्त रोग उत्पादक जीवाणुओं को भी समाप्त करने में समर्थ हो जाता है। यही कारण है कि हमारे गांवों में या हमारे जो बुजुर्ग थे उन्होंने एक प्रकार से होली के साथ जो परिक्रमाएं थी उसको करने का नियम बना लिया था कि इस समय काल में आपको भी यह प्रयास जरूर करना चाहिए अपने स्वास्थ्य के लिए। ये एपिसोड और ये उपाय आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएं, और भी आपकी कोई जिज्ञासा है वो भी आप हमें बतला सकते हैं। लेकिन अपनी जन्म कुंडली से संबंधित जिज्ञासाएं जो व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है उस पर ही भेजें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।